नमस्कार दोस्तों, SK House Plans में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने आप सभी के लिए 37 feet बाई 36 feet का north facing house plan design किया है। इसमें एक शॉप भी डिज़ाइन की है। दोस्तों, आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ हाउस प्लान पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ शेयर करें और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन दबाएँ, जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों, अगर आप भी अपने makan ka naksha बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार टू डी प्लान की पीडीएफ आपको मिलेगी, जिसका चार्ज आप व्हाट्सअप पर मालूम कर सकते हैं। आइए प्लान देखते हैं। ये हमने ग्राउंड फ्लोर प्लान तैयार किया है और ये रोड साइड है। इसमें टू साइड रोड है और टू साइड अदर प्रॉपर्टीज है इस प्लॉट में। इस साइड प्लॉट का साइज़ 37 फीट है और ये दूसरी साइड 36 फीट है। यहाँ पर इसमें हमने एक शॉप भी डिज़ाइन की है। शॉप का साइज है 8 feet by 11 feet 6 inch. इसमें 8 फीट ये साइड है यहाँ से यहाँ तक और 11 फीट 6 इंच ये साइड है। यहाँ पर हमने रोलिंग शटर डिज़ाइन किया है और अगर हम चाहें तो एक रोलिंग शटर इस साइड में भी लगा सकते हैं, अगर दोनों तरफ दरवाज़ा चाहें तो दुकान का। और यहाँ से अब हम आते हैं मेन गेट पर। मेन गेट हमने 10 फीट वाइड दिया है इसमें और ये पार्किंग एंड स्टेयर्स एरिया रहेगा 10 फीट बाई 15 फीट का। इसमें 10 फीट ये साइड है और 15 फीट ये साइड है। यहाँ से फर्स्ट फ्लोर पर जाने के लिए ये स्टेयर्स डिज़ाइन की है। ये 3 फीट वाइड स्टेयर्स है ऊपर की मंजिल पर जाने के लिए और नीचे हमारी यहाँ पर ये गाड़ी पार्क हो जाएगी और यहाँ से अंदर जाने के लिए रास्ता रहेगा। यहाँ पर हमने ये ड्राइंग रूम डिज़ाइन किया है 12 feet by 11 feet 6 inch का। इसमें 12 फीट ये साइड है और 11 फीट 6 इंच ये साइड है। एक डोर इसका बाहर रोड साइड पर भी डिज़ाइन किया है और ये वेंटिलेशन के लिए विंडो है और इससे अटैच ड्राइंग रूम से ये टॉयलेट है 4 फीट बाई 5 फीट का। यहाँ पर आते हैं तो बराबर में ये कॉमन टॉयलेट डिज़ाइन किया है 4 फीट बाई 6 फीट का। इसमें 4 फीट ये साइड है और 6 फीट ये साइड है। यहाँ पर एक सेपरेट बाथरूम डिज़ाइन किया है 4 feet by 7 feet 9 inch का। इसमें 4 फीट ये साइड, 7 फीट 9 इंच ये साइड और बीच में 5 feet by feet by 5 feet का ओपन एरिया दिया है। इसमें हम एक जाल डाल देंगे तो पूरे एरिया के लिए वेंटिलेशन मिलता रहेगा। अगर आप चाहें तो इसे डाल भी सकते हैं, नहीं तो कोई ऐसा ज़रूरी भी नहीं है, क्योंकि हमें इस साइड से रोड से वेंटिलेशन मिलता रहेगा, क्योंकि इस साइड हमारी रोड है। और यहाँ पर एक हमने बड़ी विंडो डिज़ाइन की है और एक ये डोर भी है इस दूसरी साइड के लिए। ये हमारा dining hall and living hall रहेगा। और यहाँ साउथ ईस्ट में हमने किचन डिज़ाइन किया है। इसका साइज है 7 फीट बाई 11 फीट। इसमें 7 फीट ये साइड है और 11 फीट ये साइड है।
और वेंटिलेशन के लिए इधर हमने ये विंडो दी है जिससे किचन का सारा धुआं वगैरह इधर रोड साइड में बाहर निकल सके। और ये दो बेडरूम डिजाइन किए हैं। ये है 14 फीट बाई 11 फीट का, इसमें 14 फीट की साइड और 11 फीट की साइड है और इसके वेंटिलेशन के लिए विंडो है। और ये सेकंड बेडरूम है 14 फीट बाई 11 फीट का, इसमें 14 फीट की साइड और 11 फीट की साइड है। तो दोस्तों आप सभी को ये हमारा बनाया हुआ हाउस प्लान पसंद आएगा। आप सभी वीडियो लाइक करें, अपने दोस्तों फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।